बहुत शिक्र ही उसमें नहीं होगा, विचार में मर्श किया गया, सभी लोगों ने अपने विचार कॉंग्रिस हाई कमांड तक पहुंचाए हैं और अब उनका भी इसमें मन्थन होगा सर्वे रिपोर्ट आएगी और हम प्रियास कर रहे हैं कि सबसे बेतर कैंडिडेट को हम मदान में उतारें ताके वो ये आने वाले लोगसभा की तुनाव पर अच्छे साबित हों और इसमें विजय का पर्चम लहरा है देखे हमाजरिल प्रदेश और खास करके मंडी पार्लिमेंटरे हलके के लोगगा भी हमने भरसक प्रियास किया इस बार कॉंग्रिस पार्टी ने ये फैसला किया है कि एक नौजवान चेहरा उतारा जाए आमी चुनाव में भी हम इसी तरह से मैदान में उतर कर लोगों की जन भावनाओं को समझते वे काम करेंगे और इस सीट में विजय हासिल करके हम ये लोगसभा उनको पहुंचाने का प्रियास करेंगे और जो भ्रष्टाचार को खतम करने की बात की वो भी इनके कारेकाल में नहीं हुआ तो इनके गोशनाव पतर में जितने भी वाते हैं उसको लोग भली भांती समझते हैं और लोग अब बुद्धी जी भी हैं पड़े लिखे हैं सब जानते कि हमें अपना भव कीमती वोट किस पार्टी को देना है जो हमारी प्रदेश का विकास कर सके और प्रदेश को आगे बढ़ा सके मैं गोश्णा पतर में वन नेशन वन इलेक्शन की बार ली करें यह किस तरह से लिखते हैं मैं आपके देखें वो कितना एक्सेप्टेबल होता है लोगों को और कितना उस पर सहमती बनती है और किस तरीके से वो पूरे देश में एक अच्छा संदेश देगा तो इसको लोग एकसेप्ट करेंगे अगर लोग ना चाते हुए इसको ना मनजूर करेंगे तो उसके मताबिक ही अब उनका भी इस पर मन्थन होगा सर्वे रिपोर्ट आएगी और हम प्रयास कर रहे हैं कि सबसे बहतर कैंडिडेट को हम